हाई फ्रेंज आज हम जानेंगे ताज महल के बारे में ताज महल भारत के आगरा शहर में यमुना नदी के दक्षिन तट पर स्थित है ताज महल नाम का अनुवाग क्रोन ओफ पैलिस के लिए रूप में किया जाता है शाह जहां कुमृत फार्सी राज कुमारी और पत्मी की सुंदर्ता के संदर्भ में इसका नाम दिया गया था यह दुनिया के साथ अजूबों में से एक है साल 1983 में ताज महल कोयनेस्वो की वर्ल्ट हेरिटेज स्थल के रूप में खोशित किया गया था यह मुगलार के टेक्चा का सबसे श्रेश्ट उदारण है जो भारतिय अपशन और इसलामी प्रभावों को एकत्रित करता है सफेद संग मर्मर के कारण जो सूर्य की रोशनी या चंद्रमा की सतह पर निर्भर करता है उसके आधार पर रंग बदलता प्रतीत होता है ताज महाल का निर्मान 1632 में शुरू हुआ था और 1633 में दो दशक पात पूरा हुआ ताज महाल के निर्मान के लिए 20,000 सेकेंड अधिक मजदूरों को किराय से प्लाया गया था और 1000 हाथियों को समाधी के परिसर का निर्मान करने के लिए प्लाया गया था ताज महाल का मुख्य परिसर सफेद संगमर्मर द्वारा मूल्यवान और बहु मूल्य पथरों की 28 विभिन प्रकार के साथ बनाया गया था ताज महाल का सेंट्रल डूम 58 फीट है और 240 फीट की उचाई तक बढ़ता है आज की विडियो में बस इतना ही इस प्रकार के और विडियो देखने के लिए प्लीज हमारे चानल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को हिट किजिए और विडियो को लाइक और शेयर किजिए तैंक यूँ